हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो हमारा जो है ये एरर एनालिसिस पार्ट टू है, मतलब आप यूँ कह सकते हो कि त्रुटि विश्लेषण का पार्ट टू है। तो हमारी सलाह है कि अगर आप वीडियो पहली बार आप देख रहे हो तो ऊपर आपका आई बटन क्लिक करके पहले आप यहाँ पे इसका पार्ट वन आप देख लो, तब आप इसको देखोगे ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा आपको यहाँ पे। ठीक, पार्ट टू में हम सीधे शुरू करने जा रहे हैं। मान लो कोई भौतिक राशि है, आप जानते हो अन्य राशियों पर निर्भर करती है, तो अगर वो अन्य राशियों के योगफल पर अगर निर्भर करें तो उसमें एरर कैसे निकालें। ठीक, मान लो इससे कोई भौतिक राशि है हमारा, यहाँ जैसे हम एग्जांपल देते हैं यहाँ पे कि एक इक्वेशन आपने देखा होगा, v that is equal to u plus a t। ठीक, बहुत सिंपल सा इक्वेशन। ठीक, आप जानते हो ये आपके यहाँ पे क्या फाइनल वेलोसिटी है, ये क्या इनिशियल वेलोसिटी है, ये क्या एक्सेलरेशन है और टी का टाइम है। तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि जो v हमारा है वो u और a t दोनों का आपका योगफल पर डिपेंड कर रहा है। ठीक है, तो उसी प्रकार से आपका मान लो कि कोई दो कोई भौतिक राशि किन्हीं दो अन्य राशियों पर निर्भर कर रही है। ठीक है, और उन राशियों का नाम क्या है आपका यहाँ पे एक्स और वाई। एक बार फिर से हम डिस्कस करें यहाँ पे, कोई भौतिक राशि है जेड और जो किन्हीं दो अन्य राशियों पर निर्भर कर रही है, एक राशि कौन है एक्स और दूसरी राशि कौन है वाई, और दोनों के योगफल पर निर्भर कर रही है। यानी कि आप यूँ कह सकते हो z that is equal to x plus y, that is your equation number first. अब मान लो प्रयोगशाला में आप गए, जेड का मान चाहिए, तो जेड का मान कैसे मिलेगा? पहले आप एक्स का मान निकालो, फिर आप वाई का मान निकालो, फिर दोनों का टोटल करो, तभी तो आप जेड का मान पाओगे। और आप जानते हो हमारे जो वीडियो पार्ट वन है आपका यहाँ पे इस टॉपिक का, उसमें हमने डिटेल में समझाया हुआ है कि हम कोई भी मेजरमेंट करेंगे निश्चित रूप से कुछ ना कुछ एरर उसमें अवश्य होगा। ठीक, अब आप मान लो प्रयोगशाला में लैब में आप एक्स का मापन करने लगे तो एक्स का मान भी बिल्कुल एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगी आपको, त्रुटिपूर्ण मान मिलेगा। वाई का मेजरमेंट करोगे, वाई का भी त्रुटिपूर्ण मान मिलेगा। तो मान लो आपने एक्स का मापन किया, ठीक, और एक्स का मान क्या मिला आपको प्रयोगशाला में प्रयोग करने पर, x plus minus delta x. जो वैल्यू मिलेगी वो आपका जो आपका जो प्रमाणिक मान है उससे घट के भी मिल सकती है, बढ़ के भी मिल सकती है, इसीलिए प्लस माइनस दोनों में चला रहे हैं यहाँ पे। तो जो वैल्यू आपको मिली, मान लो x plus minus delta x मिली, आपने y का मापन किया प्रयोगशाला में तो आपको जो मान मिला y plus minus delta y। अब आप जानते हो z का मान कब मिलेगा, जब दोनों का टोटल करोगे। तो आप बताओ जब x का मान त्रुटिपूर्ण है, y का मान त्रुटिपूर्ण है, तो क्या z का बिल्कुल सही सही मान पा जाओगे? निश्चित रूप से वो भी त्रुटिपूर्ण होगा। तो जब z का मान निकालने चले, तो जब z का मान निकालने चले तो आपको z का मान क्या मिला, z plus minus delta z, क्योंकि आप जानते हो x का मान जब त्रुटिपूर्ण है, y का मान त्रुटिपूर्ण है, तो निश्चित रूप से z का मान भी त्रुटिपूर्ण होगा। तो ऐसी दशा में z का मान क्या मिला आपको, z plus minus delta z, that is equal to x plus minus delta x plus y plus minus delta y। ठीक, ये आपका इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया। अब हमको तो एरर निकालना है, हम एक काम करें, इक्वेशन सेकंड में इक्वेशन फर्स्ट को घटा दें, ठीक है, सब्सट्रैक्ट कर दें। तो ऐसी कंडीशन में आप देख रहे हो z plus minus delta z, ये आपका यहां की वैल्यू हो गई, माइनस जेड ये आपका इक्वेशन नंबर फर्स्ट से वैल्यू हो गई, दैट इज इक्वल टू फिर आपका x plus minus delta x plus y plus minus delta y, equation number second की वैल्यू हो गई। और चूंकि आप घटा तो रहे हो तो माइनस का सिंबल हो गया, ठीक, और उसका फिर आपका यहाँ पे क्या एक्स प्लस वाई। आप यहां पे देखना हमने कुछ किया नहीं है, केवल इक्वेशन सेकंड में इक्वेशन फर्स्ट को हमने यहाँ पे क्या डिडक्ट किया, घटाया है केवल। ठीक, तो ऐसी कंडीशन में आप जानते हो, आप यहां पे देखना जेड से जेड कैंसिल हो गया, ठीक, उसी प्रकार से आप जब इसको एक्सपेंड करोगे यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख रहे हो सारे ब्रैकेट्स आपके एक्सपेंड हो गए यहाँ पे, ठीक। और आप यहाँ पे देखोगे एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, उसी प्रकार से वाई से और वाई कैंसिल हो गया, ठीक। अब आपका यहाँ पे निकल के क्या आया, plus minus delta Z that is equal to plus minus delta X plus minus delta Y, बाकी सब कैंसिल हो गए आपस में, ठीक। ये वैल्यू आपकी निकल के आई। अब अगर हम यहाँ पे हम ये जानना चाहते हैं कि मैक्सिमम कितना एरर होगा, जैसे मान लो कोई बच्चा है, शैतान बच्चा है, कहीं कोई जिम्मेदारी उसको सौंपनी है, तो सौंपने पहले भी जानना चाहेंगे ना वो कितनी शैतानी कर सकता है, मैक्सिमम कितनी शैतानी कर सकता है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी आपका यहाँ पे आप देखना, यहाँ पे मान लो अगर हम ये जानना चाहते हैं कि मैक्सिमम कितना एरर हो सकता है, तो आप जानते हो हम मैक्सिमम यहाँ पे, तो आप जानते हो ये भी जो आपका एरर होगा ये भी किसमें लेंगे, प्लस में, और ये भी किसमें लेंगे, प्लस में, सेम सिंबल में। जैसे आपको समझाएं, अगर ये प्लस में हो ये माइनस में हो तो ये थ्रू एरर को क्या करेगा, बढ़ाएगा, और ये दोनों मिलकर एरर को क्या करेंगे, घटा देंगे। या ये प्लस में हो ये माइनस में हो तो दोनों मिलकर एरर को क्या करेंगे, घटा देंगे, तो हमको मैक्सिमम एरर नहीं मिल पाएगा। तो मैक्सिमम एरर हमको निकालना होगा तो दोनों एरर्स को हम क्या करेंगे, सेम सिंबल में लेंगे, ठीक है। तो आप जानते हो यहाँ पे हमने इसको भी प्लस में लिया, इसको भी प्लस में लिया, तो अगर हमको जेड के मापन में अधिकतम त्रुटि हमको चाहिए तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डेल्टा जेड मैक्स, आप देखना मैक्स लिखो, मैक्स मीन्स क्या, maximum, that is equal to, ये भी प्लस में ये भी प्लस में, ठीक। तो delta X plus delta Y, इस प्रकार से आपका यहाँ पे ये निकला आपका कि अगर जेड के मापन में अधिकतम त्रुटि कितनी होगी, delta X plus delta Y, बशर्ते कब, अगर आपका जेड बराबर एक्स प्लस वाई है तो, ठीक। ये आपका पार्ट टू था, ठीक है। ऊपर आई बटन दबा के आप part three, part four, part five और पार्ट सिक्स और पार्ट सेवन, अगर आप इतना आप देख लेते हो तो परसेंटेज एरर या एरर जो टॉपिक है ये पूरा का पूरा आपका क्लियर हो जाएगा। ये वीडियो आपने देखा, पसंद आया हो लाइक जरूर करना, कुछ कमी दिखी हो आप डिसलाइक कर देना, किन कारणों से डिसलाइक आपने कर रहे हो तो इसका कमेंट में जरूर आप इसका मतलब जिक्र कर देना वहां पे, ठीक। और बाकी पूरी पढ़ाई के लिए हमारे चैनल को आप Subscribe करें। पर डे आपको दो तीन टॉपिक आपको पर डे आपको मिलता रहेगा, आपकी पढ़ाई घर बैठे होती रहेगी।